हाई अबरिगोन फिट से एक नीम टेस्टिंग उड़े में आप सबको स्वागा थे तो दोस्तों इस वीडिये का माध्यम से आज मैं आपको जनकाई देने वाला है दोस्तों अगर आप अपना पीएफिकों में क्यों अब्रेट करना चाहते हैं जैसिक अगर आप अपना सब्सक्राइब करने के बाद रांके और को जोड़ना पेइन करना अहीं प्यार करके में करना ये क्लिक करना को कारी सिए permit बदाने वाला हूं वेडियों करते हैंло पहले आप सबस्के एक डिवेदा नाइदर आपी तक बड़े को लाइक कियोंगे तक बड़े को लाइक किजिए चलिए आपको नहीं हमें चैनल को भी आपको सब्सक्राइब कर लेना है तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं अफने प्स एको लोगिन होना होगा क्यों अपको लुपकर करना हूगा kaume में अता रुपकर कीसे के दैंगा है दुसरा capture code आ जागा, वो capture code यहाँ पर फ्लब कर देना है, पुरा इटेल फ्लब करने के बाद, यहाँ पर नीचे देखिए लिखा आता हो, आता हो को sign in, तो आपको sign in को click करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको के बाद से update करना है, उसके लिए उपर में देखिए एक section बना ह आता होगा manage का, तो आपको manage पर click करना है, उसके बाद नीचे तीसरा option में नदर आता होगा KYC, तो आपको KYC पर click करना है, उसके बाद यहाँ पर KYC सेक्शन कुल कर आ जाता है, जैसे का screen पर देखिए उपर में लिखा होगा, आता होगा add KYC, उस एक नीचे जो भी आप अप आप इसे update करना चाहेंगे तो कर सकते हैं, अदर्वाज से छोड़ सकते हैं, इसे कोई फाइदा के बात नहीं है, तो यहाँ पर मैं आपको password करसे update करने के तरीका नहीं बता रहा हुँ, यह optional होता है, करना चाहें कर सकते हैं, अदर्वाज से आपको छोड़ देना है, कोई यहास परकश्यान के और है आपको अबधेत करना है। पर आपको SapeCII लिख करना है उसके बाद जो भी आपके अधार काट के साथ मोबाईल नमर लिंक होता है उसके इसके बाद जो भी आपके रिश्टन आपके ऊड़ीपी गए है यहां पर आपको प्लग करना है उससे पहले आप एक बाद डीटेल चेक आउट कर लिजेगा जैसे कि आपका नाम हो गया पेंट का नमर सब कुछ सही हो जाने के बाद ही यहाँ पर आपका OTP फिलग करना है OTP फिलग करने के बाद नीचे देख़़ी यहां पर नजराद तो सम्मीट तो आपको सम्मीट पर क्लिक करना है जैसा सो aha! Samsung पर क्लिक करते है फाल चार समचे करना है अजाना है अभी अब मैंने आपको बताया था किस पकार सब अपना PF account पेंट को ऐसे अपडेट करेंगे ठीक है उसके बाद जो अगला के वैसे आता है वो bank का तो bank को ऐसे अपडेट करने के लिए simple सा आपको bank पर click करना है उसके बाद जो भी आपके PF account में आपका नाम होता है उसके बाद दुबारा से same account number यहां भी बीचे फ्लग करने है उसके बाद जो भी आपका bank का IPC code होगा वो आपको यहां फ्लग करने है उसके बाद जो भी यहां पे आपने IPC code बाइंग डीटेल फ्लग किया है उससे आपको check out करना होगा कि सही है या नहीं उसके लिए यहां पे लिकाना आपको verify IPC तो आपको verify IPC पर click करने है उसके बाद फाइले यहां पर देख सकते pop-up window है फ्लकर आज चूकर यहां पर लिकाना आताओ IPC verify ठीक है तो same page आपको भी IPC verify करने है आपके बात नीचे देखिए यहाँ पर नजरात OK, तो आपको OK पर किलिक करना है, उसके बात जो भी आपका branch का नाम यहाँ पर फेज कर लेता है, उसके बात आपको नीचे आना है, जब नीचे आएगए तो सबसे पहले यहाँ पर इस box map को टिक मारना है, देन आपको यहाँ चलिक करना है उसके बाद आधार कट के साथ सकते इसके बार निनक होता है नीचे नदर आता हमकुआ सं मिट पर किलिक करना हमें पर тиक चलिक करने के बाद वाद है सकस्टफोले माहस सक्ससपुले माहस था था कर दाता है क्वाइस वोला section में जैसी question पर देख सकते हैं अभी जो आपने क्वाइस से submit किया है उसका complete information देखना चाहते हैं उसके लिए नीचे देखिए आपके पास एक section बढ़ा होना आता होगा पर क्वाइस पर देख सकते हैं सबस्टे नजर आता होगा अभी देख सकते हैं अभी आपने प्वाइस अप्डेट करते हैं उसके पास चला जाता है उसके पास जो भी आपका उसके बाद फाइले आपका क्वाइसी सक्सेस्फुल आपके PFA को में सक्सेस्फुल अपडेट हो जाता है जब अपडेट हो जाएगा उसके पाद जो आपका क्वाइसी होता है वो करेंट एक्टीर क्वाइसी वोले सक्सें में आपको पास यहां पे सो हो जाता है तो दोस्तों इस पकार से मैं आपको बता दियों किस पकार से पर प्राइब को आपको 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 यही होता है, यह बेखो के तरफ से अधार कोई से अपडेट करने के कोई भी ओलना प्रोसस नहीं है, कि एवार एक ही प्रोसस है, जो भी आपका company, जो भी आपका employer, जो भी आपका ठीकेदार है, उस लिए के माध्यम से आप अपना PF1 अधार कोई से अपडेट करा सकते हैं, च यहां पर देखे, पूर्फ में आपको दिखा रहा हूँ, यहां पर लिखा आता होगा, your UN is not linked with Aadhar, फैलिटर सकते हैं, मेरे UN अधार के साथ लिंक नहीं है, first member has to link his Aadhar, ठीक है, मतलब सबसे पहले, आप अपना UN नेमर के साथ Aadhar link करें, ठीक है, उसके बाद नीचे देखे प्रोसेस होता है आसा कर तो वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए सेनल पन नहीं आपको सब्सक्राइब किसी परका सब्सक्राइब कोई भी प्रोब्लम आता होगा डाइट का आप कॉमेंट कीजिए ठीक है तो चलिए फिर से मिलते एक नए इंटेसिंग वीडियो के साथ तब तक जैहिंद जैभारत